काफी दिनों से एक request हमारे पास आ रहे थी कि Redmi Note 5 Pro के अंदर MIUI 11 को कैसे install करें तो मैंने काफी लोगों को पहले ही बताया था कि MIUI 11 का GSI है उसके अंदर काफी सारे bugs है तो वो इतना stable नहीं है बट फिर भी मैंने आज MIUI 11 का GSI है जो कि MI MI MIX 2S Phone के लिए अवलिबल है उसको हमने अपने Redmi Note 5 Pro के अंदर install कर रखा है रोम स्टेबल नहीं है कफी सारे bugs है अगर आप इसको test करना चाते हैं तो test कर सेथे तो आज की वीडियो में मैं बता हूँ का क्या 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 के अंदर आपको नए features देखने को मिलेंगे जो अगर आपको लिए MIUI 11 आता है और कैसे आप इस GSI को install करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसे कि देख पा रहे हैं यह है Redmi Note 5 Pro और आज इसके अंदर हमने जो MIUI 11 है उसको install करका है मैं आपको दिखा जाता हूँ यह देखें माइडवाइस में अगर हम आल स्पेक्स की बात करें तो आप देख पारे होंगे डिवाइस मॉडल मिक्स 2S की GSI इमेज फाइल है जिसको हमने इंस्टॉल करका है जो कि है MIUI 11 9.9.9.9 बीटा के उपर Android version 9 मिलता है आपको और security patch जो इसकेंदर मिलता है 1st of September 2019 का इसकेंदर नहीं करता है तो यह तो हो गया इसका about phone page अब मैं कुछ चीज़ां आपको पहले ही क्लिए करता हूँ रोम जो है stable नहीं है काफे सरी bugs इसकेंदर देखने को मिलते हैं जो है इसकेंदर जीओ की वोल्ट कॉलिंग वो इसमें काम नहीं करती है तो कॉलिंग आप नहीं करते हैं सिर्फ आप इसके नजर वाइफा इसकेंदर काम नहीं करते हैं सिर्फ यह टेस्टिंग परपस के लिए है कि आप देखना चाहते हैं कि कैसा MIU 11 का लूक आपको Redmi Note 5 देखने को भी लिए तो वह चीज़ा मैं आपको दिखा जाता हूं तो सेटिंग स्पैनल जो है कम्प्रीट ली चेंज हो गया है अगर आप लॉक स्कीन के पर जाए तो आपको कुछ ऐसे फीचर मिलते हैं स्लीप, डबल टैप, विक और टन अफ स्क्रीन, विक लॉक स्क्री स्टेम फॉन्ट, टेक्स साइज एंड फॉन्ट वेट का एक निया ऑप्शन मिलता है जिसमें आप टेक्स साइज और फॉन्ट वेट है उसको यहां से कम जादा कर सकते हैं जो भी आप करना चाहें तो एक तरह है यह यह निया यूवाई में आपको चेंज देखने को बिलत ह्तुन चता जाते हैं उनको रन करते हैं और और ऊटो रोटेट स्कीट मिलते हैं और साथ जाते हैं किन सप्ट या नीचे सीटिंड मिलते में सब्सक्राइक खर lurु का पैनल यह जोग आपको चार अप्सपा रिंग्यार्到了 l algun सांट हवेंच और देख पार हूं कि पूर यम गर भित नक्सिप्र है बाद है आपको कॉछ अरे, देखने को मिलता है तो आपको कछ तरीका ले अब आउट देखने को मिलता है तो साउन्ड एं-डिवरेशन का पैनल चेंज हो गया है आपको Lock Screen Home Layout मिलता है, Home Screen Layout में 4x6 और 5x6 सी इसकेंदर देखने को मिलता है, यह सारी चीज़ें आपको Home Screen देहों होगे, Wallpaper में जाएं, तो Wallpaper में आपको काफी सारी सकेंदर नए Wallpaper देहने मिलता है, जाना System Wallpapers, Static Wallpapers मिल जाते हैं, और कुछ Live Wallpapers भी आप इसकेंदर देख प कर देखने को मिलता है, अगर माई Account में जाएं तो आपको लियाउट है, पूरा MIU11 का ही देखने को मिलता है, जिसमें आप Customize Theme में जाके Boot Animation, Boot Audio और सब चेंज कर सकते हैं, Themes को से आपर चेक कर सकते हैं, Wallpapers को चेक कर सकते हैं, Ringtones को चेक कर सकते हैं, और साथ ही साथ यहां पर आए तो उसके ओपर में एक वीडियो बना दोगा, तो Password and Security आप देख चुके हैं, बैटरी एंड परफॉर्मेंस का जो लियाउट है, आपको बैटरी सेवर, Ultra Battery Saver option मिलता है, और बैटरी यूसे स्टेटेस का लूक आपको कुछ इस तरीका इसके अंदर देखने को मिलता है एपस में जाएं तो आपको कैटरिगरी स्वाइस जो है एपस की लिस्ट मिल जाती है, एडिशनल सेटिंस के अंदर वही option, Date Time Full Screen Display आपको मिल जाता है, इसमें आप बटन सेंद फूल स्क्रीन दिस्प्लेइ को इसके अंदर इसरी यूस कर पाते है, बाकि डिजिटल वेल बि देखने को मिलते हैं, Security and Utilities, Utilities के अंदर आपको काफी सारे और भी टूल्स मिल जाते हैं, जिनको आप इसके अंदर एजी यूस कर सेते हैं, बागी टूल्स आपको वही मिलते हैं, जिसमें Contents, Calculator, File Manager वेरा एक्सेस्ट्रा आपको देखने को मिल जाते हैं, Google Play Store जो है, इसमे इसमें दिखायता हूँ, File Manager में जाके, तो ये वो फाइले हैं, सबसे पहले चाहिए आपको MIU11 vendor, जो कि आपके फोन के लिए है, वाइड के लिए, और आपको चाहिए एक ZIP फाइल, जो की होगी, TAR.Z के नाम से, जो की है MIU11, A Only 9, वेका टेका टेक्स, आपको इसको अंजि वर्जिन फाइफ और पर्मिशन फिक्स की आपको एक फाइल जाएए, ये चार फाइलें आपने सेव कर लेनी हैं, और उसके बाद आप अपने फोन को रिकवरी मोट पर बूट करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप अपने सेटिंस पर जाएए, सेटिंस पर जाके आपका जो माई डिवाइस है, उस पर जाके हमाई यू वर्जिन पर टैप करके तीन डॉट पर टैप करके, रिबूट टू रिकवरी मोट पर रिबूट कर दीजिए, अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं, तो आप फोन को सिच आफ करके वाल्यूम अप और पावर क इस अपने वाइब कर दिना है, इंटर्नल स्ट्रेश को आप नहीं करेंगे, यह सारे पार्टिशन आपके जैसी वाइब हो जाते हैं, आपको कुछ फाइलों को वन बाई वन फ्लैश करना है, वो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपने फ्लैश करना है, आप जाएंगे आप उसको इंस्टाल करेंगे, तो हम उसको इंस्टाल करेंगे, यह निर बाउट वाटी तू फॉर्टी सेकंड्स लेता है, फ्लैश होने का थो थोड़ा साम वेट कर लेता है, ताकि अपको यह वेंडर फाइल फ्लैश करना ज़ूरी है, अदर्वाइस आप जो है, एमारी फ्लैश हो गई है, अब जो आपने M.I.U.11 की जिप फाइल थी, जिसको आपने फोन के अंदर उन्जिप किया था, उस फाइल को आपने फ्लैश करना है, तो आप उस फाइल को सिलेट करेंगे एक बार, जो इमेज फाइल है, आपको यह याद रखना है, इमेज फाइल को आ उसको आपने फ्लैश करना है, उसको आपने फ्लैश करना है, तो इसको आपने फ्लैश करना है, उसको आपने फ्लैश करना है, तो इसको आपने फ्लैश करना है, तो इसको आपने फ्लैश करना है, तो आपका फ्लैश करना है, तो आपका फ्लैश करना है, तो आपका फ्लैश गई है जैसे ही यह इंस्ट्राइगे आप जाए क्या पयासिका कुछ तब टो है यह एक अगगए वाइप नोग के लिगाइए आपके सामने मिक्स का जो लोगो आएगा जाएगा बूर्ट शीन जाए जया यह है वह आपके फोन ते अंदर इंस्टॉल हो गई है अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसकी लेंगवज कैसी चेंज करने है क्योंकि यह चैनिस लेंगवज में आपको शो करेगा तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यह दिखिए बूट स्कीन आगी है बूट स्कीन आते हैं आप सब से नीचे जाएंगे और यह जो ओप्शेण है यह देख भारों कि नीचे स्ट्सी ओप्श्न की विए इसके बाद उसके बाद Wi-Fi आपके फोन के अंदर कनेक्ट हो जाता है तो इस तरीके से आप ये जो MIU 11 के GSI है उसको अपने Redmi Note 5 Pro के अंदर यूज कर सकते हैं ये स्टेबल नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया था तो बिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए टेक केर and बाबाई